आपका क्या विचार है?
किस चीज़ में?
अरे इतनी देर से अभी सुन रहे थे, कान ठीक है?
दे, देखो ऐसा है, वैसे तो हम कांग्रेसी हैं एक हिसाब से और वोट देते आए हैं और लगभग ज़्यादा नहीं तो मुझे 45-50 साल का अनुभव है। देखिए हकीकत तो ये है, हिंदुस्तान की बता रहा हूँ मैं आपको कि बीजेपी एक देश प्रेमी सरकार है, कट्टर राष्ट्रवादी है और मैं इसका प्रेरक भी हूँ और बीजेपी के साथ हूँ इस मामले में। 370 तोड़ना बीजेपी का ही काम था और अगर 370 नहीं तोड़ी जाती तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आज वहाँ एक अलग देश बन जाता। और मैं लोगों से कहता भी था ये बात कि अगर ये सरकार बीजेपी की आएगी तो जम्मू कश्मीर हमारा होगा, अन्यथा कांग्रेस सरकार जम्मू कश्मीर अपने हाथ से खो देगी। देखो हकीकत बता रहा हूँ। बाकी रहा सवाल,
नहीं, ये हकीकत है, ये आपका मानना था।
नहीं मेरा मानना भी था और मेरे दिमाग से वो हकीकत भी थी मेरे विचार से। तो एक तो तीन सत्तर तोड़ना,
तो ये 370 में क्या ऐसा था जो आपको लगता था कि 370 के बारे में आप क्या जानते हैं?
देखो तीन सत्तर के बारे में मैं ये जानता हूँ कि वहाँ के लोगों को एक विशेष अधिकार दिया हुआ है कि वहाँ ज़मीन के मालिक वही होंगे, कोई बाहर का ज़मीन खरीद नहीं सकता।
क्या?
और जो भी कानून बनेंगे, जो हमारी संविधान का जो कानून है वो बहुत से कानून वहाँ लागू नहीं होते। यहाँ तक कि हमारा तिरंगा भी वहाँ नहीं फहराया जाता था पहले। ये एक बड़ी सोचने की बात है। मुझे बड़ा ताजुब होता है कि लोग उस बात को क्यों नहीं देखते कि एक देश टूटने से बच गया बीजेपी आने से। हालांकि मैं कांग्रेसी हूँ, मैं कांग्रेस को वोट देता हूँ, लेकिन हकीकत कहता हूँ ये बात। दूसरी बात ये है कि 2024 में बीजेपी सरकार को कोई हरा नहीं सकता और राजस्थान में कांग्रेस को कोई नहीं हरा सकता। जो अब चुनाव होंगे ना, मेरे विचार से, क्योंकि गहलोत गहलोत साहब हैं, उन्होंने हमारे लिए बहुत सारा काम किया है। मैं एक सीनियर टीचर हूँ, रिटायरमेंट हूँ। ये बहुत सी योजनाएं लागू की हैं जिनमें चिरंजीवी योजना है और आर जी एच एस है जो जिसका हम प्रयोग करते हैं। तो देखो हकीकत तो ये है। और आप बताइए, आप क्या पूछना चाहते हैं?
नहीं, मैं तो बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि यहाँ तो रिवाज को राजस्थान में ये है कि सरकार बदल जाती है तो बदल जाएगी।
नहीं बदलेगी अब के अब के नहीं बदलेगी।
नहीं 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 बदलेगी सरकार। मेरे हमारे विचार से सरकार इसलिए नहीं बदलेगी कि गहलोत जी ने बहुत सारा काम किया है, बहुत सारा, बहुत पैसा खर्च किया है आपकी बार। और अब इसमें उन्नीस नए जिले बना दिए राजस्थान में।
अरे वो तो ऐसे ऐसे जिले बना दिए तो जो तो क्या बोले, ब्लॉक तो बड़ी चीज है, वो छोटी छोटी बाजारों को जिला बना दिया, मुख्यालय बना दिया।
नहीं तो वो तो मांग थी ना भाई, लोगों की मांग थी, उसी के आधार पर तो बनाया उन्होंने, खुद ने थोड़ी बनाया। मतलब हमको भी ये था पता कि भाई चार पांच जिले बनाएंगे, लेकिन उन्होंने उन्नीस जिले बना के ये बहुत अच्छा काम किया।
हाँ, एक अरे देश में कितने राज्य हैं जिसमें 19 जिले हैं ही नहीं, और गहलोत साहब ने एक राज्य में 19 जिले।
गहलोत ने काम किया जो सही किया है और बीजेपी ने काम किया, सब जेब में से पैसे निकाल के अपने खजाने में भर लिया है।
अरे यार, ये तो पूरा लाउड स्पीकर आदमी।
अडानी अंबानी।
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम दीपक जैमन है।
हाँ?
दीपक जैमन
जयमन?
जी।
क्या मतलब हुआ?
दीपक जैमन है मेरा नाम।
ये अलवर के क्या करते हैं?
हाँ जी, अलवर गाँव सर। मैं सर सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा हूँ
अभी तक?
अभी तक।
क्या उम्र है आपकी?
चौंतीस साल, थर्टी फोर,
तो कब तक तैयारी करोगे यार?
थर्टी फाइव तक।
लास्ट तो आ, कितने साल से कर रहे हैं?
हम्म। तीन साल हुए मुझे। उससे मैं नौकरी करता था, फिर मैं एक प्रोग्राम में गया, मैंने देखा कलेक्टर साहब का बहुत पावर होती है, तो मैंने कहा अब तैयारी यही करेंगे, नौकरी छोड़ो, बनेंगे तो कलेक्टर, नहीं तो कुछ नहीं, नौकरी के नाम पे
अरे यार तो पैंतीस साल में सिविल सर्विसेज में सेलेक्ट हो गए तो यहाँ प्रमोशन होते होते रिटायर हो जाओगे।
कोई दिक्कत नहीं, चाहे एक दिन कोई बने,
कहाँ बन पाओगे कलेक्टर?
देख लेंगे सर, किस्मत है, नहीं बनेंगे तो नहीं बनेंगे।
मतलब नहीं, ऐसी बात नहीं है। अब मैं, मुझे नहीं मालूम कि इस समय राजस्थान सिविल सर्विसेज का प्रमोशन कब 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 आईएएस कैडर मिलता है उनको।
चालीस साल की, चालीस साल है राजस्थान में एग्जाम की डेट।
अच्छा चालीस, वो तो सब सब राज्य सरकारों ने अधिकतम उम्र को बढ़ा दिया है कि ताकि ज़्यादा लोग नौकरी दें और कम देर तक वो नौकरी।
देखो ज़्यादा उम्र के होंगे तजुर्बा भी ज़्यादा मिलेगा, यंग एज के साथ थोड़े वैसे
अरे यार, तजुर्बा नौकरी करेंगे, उसका तजुर्बा चाहिए कि पढ़ाई का तजुर्बा वाला चाहिए?
पढ़ाई का भी तजुर्बा, उम्र का भी तजुर्बा है और सामाजिक तजुर्बा भी रहता ही।
तो शादी हो गई?
शादी हो गई,
सोच के बता रहे हो क्यों?
हो गई ना, शादी हो गई, दो बच्चे हैं
अच्छा तो आप कोई और भी काम करते हैं?
जी। और काम करता हूँ ना,
हाँ।
बीसलपुर अपना पानी प्रोजेक्ट है उसमें काम कर रहा हूँ।
अच्छा आप मुझे बताइए कि ये जो मैं पूछ रहा हूँ, ये जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर केजरीवाल, राहुल गांधी, अडानी को लेकर हमलावर है, ये बात गांव देहात कस्बों में भी हो रही है? पहली बात। दूसरी बात 2024 के चुनाव में क्या आपको कोई लड़ाई दिख रही है? ये सारे एक होकर के प्रधानमंत्री को टक्कर देंगे या प्रधानमंत्री सबसे परे चल रहे हैं, ये खाली तीर कमान फेंक रहे हैं, उनको लग कुछ नहीं रहा?
सर एक्चुअली बात यह है, नरेंद्र मोदी एक समय इतना बड़ा ब्रांड बन चुका है कि इन सबों की एक मजबूरी हो गई एक जाजम पे आके, एक मंच पे आके बैठना, क्योंकि अकेले अकेले मिल गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से नहीं लड़ सकते, उसकी विचारधारा से नहीं लड़ सकते। आज एक कांग्रेस कांग्रेस कितना ही कर लें फिर भी बीजेपी ही आएगी, सौ परसेंट आएगी। सब एक साथ हो जाओ, सौ दो सौ पाँच सौ नेता और मिल जाओ। ये पिछली बार भी एक हुए थे, सारे मंच पे फोटो खिंचवाई थी, जब बीजेपी आई थी, अब भी बीजेपी आएगी। बीजेपी को कैसे भी कोई नहीं रोक रहा।
इसकी वजह क्या?
इसकी वजह से मोदी की लोकप्रियता है, मोदी की पारदर्शिता है, हिंदुओं के पक्ष में बहुत ज़्यादा बात <clears throat> बोलते हैं और हिंदुओं के पक्ष में बोलने के कारण उनका ये भी है कि जो भी सरकार आई हर किसी ने मुसलमानों के बारे में ज़्यादा सोचा और सरकार मुसलमानों को तो लेके चलती है और हिंदुओं के हित का भी ध्यान रखती है।
अच्छा ये सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो?
हाँ
कि हिंदू मुसलमान पर ही मामला अटका है?
ना, बस सच बता रहा हूँ, मैंने कहा मुसलमानों के बारे में सोचती है और हिंदुओं के बारे में विशेष थोड़ा बहुत ज़्यादा सोच लेती है कि भाई इनके मंदिर हैं, राम मंदिर का निर्णय हुआ, सुप्रीम कोर्ट का हुआ, सरकार चाहती तो उसको थोड़ा डिले कर सकती है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भी कि बनाएंगे या कोई वो करेंगे इधर उधर की।
उसमें सरकार कहाँ है यार? विश्व हिंदू परिषद पार्टी है, वो बनवा रही है।
सरकार किसका लाइट किसकी है? विश्व हिंदू परिषद बीजेपी की सपोर्टिंग की तो है ही।
तो आपको, आप ये मानते हो कि सुप्रीम कोर्ट में सरकार की कोई भूमिका रही हो तो सुप्रीम कोर्ट अदालत ने
सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद बनाने में योगदान गवर्नमेंट के साथ इसी का रहा है सरकार का। सुप्रीम कोर्ट फैसला देती, गवर्नमेंट उसको अपना नहीं करती तो नहीं करती, उसमें सजा थोड़ी है कि सरकार को बनाना मजबूरी है।
तो आपको ये मालूम, मतलब आप ये मानते हैं कि हिंदुत्व के लिए अच्छा काम कर रही है ये सरकार, इसलिए
ये सरकार हिंदुत्व के भी हितों का ध्यान रख रही है, अच्छा काम तो कर रही है, मतलब ये नहीं कि मुसलमानों को दमन कर रही है, पर हिंदुत्व के जो हित है उनके बारे में बहुत बढ़िया सोच रही है।
आप क्या कह रहे थे इनकी बात पर, ये जो बात कह रहे?
या नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है जो हिंदू मुसलमान का हमारे यहाँ तो कोई ऐसी बात है नहीं, हम तो सब एक जगह रहते हैं, कोई दिक्कत।
और आप क्या मानते हैं कि ये प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ जो ये विपक्ष के लोग एक एक साथ आ सकते हैं और आ जाएं तो क्या कर सकते हैं?
एक्चुअल ऐसा है, ये जो इधर यूपी में जो हो रहा है ना, उससे काफ़ी इफेक्ट तो हो रहे हैं इस जातिवाद को लेके। बाकी हमारे यहाँ राजस्थान में ऐसी तो कोई चीज़, कोई भेदभावना नहीं है अभी। बाकी यूपी वगैरह इससे तो ये चीज़ है।
चलिए ठीक है, अब हमारा समय खत्म हो गया। Mahaul Kya Hai में बस आज इतना ही। अगले एपिसोड में अब मैं कहीं किसी दूसरे राज्य, किसी दूसरी जगह से हाजिर हूँ। कैमरामैन कालीकांत झा के साथ राजीव रंजन, News24, अलवर, Rajasthan.